नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा Hindi Parakh में आपका स्वागत है। आज का विषय है nirmal verma द्वारा रचित कहानी परिंदे। परिंदे कहानी का पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे परिंदे कहानी की समीक्षा और महत्वपूर्ण संवाद। परिंदे कहानी की समीक्षा हम दो बिंदुओं पर करेंगे, प्रेम के त्रिकोण रूप और पात्रों के अजनबीपन, बनावटीपन और अकेलापन। लेखक ने एक स्थान पर लिखा है, पक्षियों का एक बेड़ा धूमिल त्रिकोण बनाता हुआ पहाड़ों के पीछे से उनकी ओर आ रहा था। पक्षियों का समूह कभी-कभी आसमान में त्रिकोण बनाते हुए त्रिभुज की आकार में उड़ान भरते हैं। तो यहाँ प्रेम के इस त्रिकोण में लतिका, गिरीश नेगी और मिस्टर ह्यूबर्ट हैं। लतिका गिरीश नेगी से प्रेम करती है, लेकिन गिरीश नेगी इस दुनिया में नहीं है, वह कश्मीर के युद्ध में मारा जाता है और मिस्टर ह्यूबर्ट लतिका से प्रेम करता है। दूसरा जो शब्द आया है धूमिल, इस संदर्भ में आया है कि इन तीनों पात्रों का, लतिका, गिरीश नेगी और मिस्टर ह्यूबर्ट के प्रेम का त्रिकोण का चित्र अब धूमिल होता जा रहा है, अब धुंधला होता जा रहा है, क्योंकि सभी पात्र अपने आप में सिमटे हुए हैं, अपनी यादों के टिस के सहारे जी रहे हैं। परिंदे की लतिका एक तरह के मानसिक द्वंद्व में रहती है, तनाव में रहती है। वह अकेलेपन की शिकार है। वह अपने अकेलेपन को दूर कर सकती है, वह अपने प्रेमी गिरीश नेगी को भूल सकती है। वह उस अतृप्त प्रेम से उपजे खालीपन को मिस्टर ह्यूबर्ट के प्रेम से भर सकती है, लेकिन वह ऐसा नहीं करती है। वह अपने अंदर के सोनेपन को न तो किसी के सामने जाहिर होने देती है और न ही मिस्टर ह्यूबर्ट का प्रेम निवेदन स्वीकार करती है। एक अन्य सहकर्मी डॉक्टर मुखर्जी लतिका को समझाने की कोशिश करते हैं, लेट the dead die, मरने वाले के संग खुद थोड़े ही मारा जाता है। लतिका अंतर्द्वंद्व में है, वह मेजर गिरीश नेगी के यादों के सहारे जीवन व्यतीत करना चाहती है और उस अतीत को भूलना भी चाहती है। मिस्टर ह्यूबर्ट लतिका से प्रेम करता है। वह एक प्रेम पत्र लतिका को लिख चुका है और लतिका मिस्टर ह्यूबर्ट के प्रति भी आकर्षित है। इधर ह्यूबर्ट लतिका से अपने प्रेम निवेदन को स्वीकार किए जाने की प्रतीक्षा में है, वह भी अकेलेपन का शिकार है। इसके बाद जानते हैं पात्रों के अजनबीपन, अकेलापन और बनावटीपन के बारे में। अपने देश, अपने शहर में लौटने की उम्मीद में जी रहे लोगों की कहानी है परिंदा। बर्मा के निवासी डॉक्टर मुखर्जी का तो पूरा घर ही जापानी आक्रमण से बर्बाद हो गया था। ऐसी स्थिति में वे पात्र अजनबी बनने के लिए विवश हैं। यहाँ मिस वुड और डॉक्टर मुखर्जी के संवाद को देखना प्रासंगिक है। मिस वुड उस कॉन्वेंट स्कूल के प्रिंसिपल हैं। मिस वुड डॉक्टर मुखर्जी से कहती हैं, लेकिन डॉक्टर कुछ भी कह लो, अपने देश का सुख कहीं और नहीं मिलता। यहाँ तुम चाहे कितने वर्ष रह लो, अपने को हमेशा अजनबी ही पाओगे।
डॉक्टर मुखर्जी कहता है, दरअसल अजनबी तो मैं वहाँ भी समझा जाऊँगा मिस वुड, इतने वर्षों बाद मुझे कौन पहचानेगा। कुछ लोगों का मानना है कि वर्मा से आते हुए रास्ते में उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई, यानी डॉक्टर मुखर्जी की पत्नी की। उनके मन में भी अतीत है, लेकिन वे अपना अतीत कभी प्रकट नहीं करते हैं। बातों से पता चलता है कि उनके दिल में भी अतीत के प्रति मोह है, प्रेम है, तभी तो वह मिस वुड से कहते हैं, जड़ें कहीं नहीं जमती तो पीछे भी कुछ नहीं छूट जाता। मुझे अपने बारे में कोई गलतफहमी नहीं है मिस वुड, मैं सुखी हूँ। डॉक्टर मुखर्जी अपना दर्द लिए जीते हैं, ऊपर से हंसने की असफल कोशिश करते हैं और अंदर ही अंदर रोते रहते हैं। कमोबेश यही हाल सभी पात्रों का है। परिंदे के लगभग सभी पात्र अपनी परिस्थिति से खुश नहीं हैं, लेकिन वह दूसरों के सामने अपने दुखद और त्रासद स्थिति को छुपाने की भरपूर कोशिश करते हैं। उन्हें पता है कि दूसरा कोई भी उस स्थिति को बदल नहीं सकता। इधर मिस वुड डॉक्टर मुखर्जी से एक तरफा प्रेम करती है और डॉक्टर मुखर्जी उस प्रेम को तरजीह नहीं देता। परिंदे के सभी पात्र अकेलेपन के घुटन में जी रहे हैं, परायापन और अजनबीपन के साये में जी रहे हैं। इसके बाद जानते हैं डॉक्टर नामवर सिंह के शब्दों में समीक्षात्मक टिप्पणी। परिंदे की लतिका की समस्या स्वतंत्रता या मुक्ति की समस्या है। अतीत से मुक्ति, स्मृति से मुक्ति, इस चीज़ से मुक्ति जो हमें चलाए चलती है और अपने रेले में घसीट ले जाती है। रेले में घसीटने का मतलब यहाँ तात्पर्य है कि वह अतीत के यादों के सहारे वह अपने को घसीट रही है, वर्तमान को घसीट रही है। इसके बाद रामदर्श मिश्र का एक महत्वपूर्ण समीक्षात्मक टिप्पणी है। परिंदे प्रतीक है उन टूटे हुए प्रेमियों के जो अपनी अपनी जगहों से टूटकर उस पहाड़ी स्थान पर एकत्र हो गए हैं। लतिका, डॉक्टर मुखर्जी, मिस्टर ह्यूबर्ट भी तो परिंदे ही हैं, किंतु परिंदे तो एक ठहराव के बाद मैदान की ओर उड़ जाएंगे, किंतु वे तीनों कहाँ जाएंगे? वे तो उस सुनसान पहाड़ी स्थान पर एक साथ होते हुए भी अलग-अलग रहने के लिए अभिशप्त हैं। छोटे से हिल स्टेशन कुमाऊं के हिल स्टेशन पर कॉन्वेंट स्कूल में तीनों पात्र शिक्षक हैं और अपने अपने अभिशप्त जीवन को वह जीने के लिए मजबूर हैं। इसके बाद जानते हैं परिंदे कहानी का महत्वपूर्ण संवाद जो आपके परीक्षा के लिए विशेष उपयोगी है। लतिका का संवाद है, मेरे संग स्नोफॉल देखने कोई नहीं ठहरेगा। डॉक्टर मुखर्जी का संवाद है, मिस लतिका, हम आपको निमंत्रण देने जा रहे थे। आज रात मेरे कमरे में छोटा सा कंसर्ट होगा जिसमें मिस्टर ह्यूबर्ट सोपा और चाइकोवस्की के कंपोजिशन बजाएंगे, धुन बजाएंगे और फिर क्रीम कॉफ़ी पी जाएगी। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, मरने से पहले मैं एक दफ़ा बर्मा जरूर जाऊंगा।
डॉक्टर मुखर्जी का संवाद जो लतिका को कहा गया, सब लड़कियां एक जैसी होती हैं, बेवकूफ़ और सेंटिमेंटल। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, क्या तुम नियति पर विश्वास करते हो? मिस वुड का संवाद है, डॉक्टर मुखर्जी आप तो सारा जंगल जला देंगे। यह संवाद उस समय का है जब पिकनिक मनाने के लिए गए थे और डॉक्टर मुखर्जी हमेशा सिगार पिया करते थे। अधजली सिगार को वे सूखी हुई पत्तियों पर फेंक देते हैं, तो इस संदर्भ में मिस वुड कहती हैं। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, जंगल की आग कभी देखी है मिस वुड? एक अलमस्त नशे की तरह धीरे धीरे फैलती जाती है। संवाद के माध्यम से डॉक्टर मुखर्जी अपने पीड़ा को व्यक्त करते हैं जब उनका देश बर्मा जल रहा था, जापान जब आक्रमण किया था। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, क्या तुमने कभी महसूस किया है कि एक अजनबी की हैसियत से पराई ज़मीन पर मर जाना काफ़ी खौफनाक बात है। लतिका का संवाद है, क्या मैं खुसट बुढ़िया से कम हूँ जो अपने अभाव का बदला मैं दूसरों से लिए जा रही हूँ। जब लतिका जूली का प्रेम पत्र पकड़ती है तो इसी संदर्भ में वह ऐसा सोचती है। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, लतिका यह तो बच्ची है पागल, मरने वाले के संग खुद थोड़े ही मारा जाता है। डॉक्टर मुखर्जी का अगला संवाद है, मेरे ज़िंदगी के कुछ खूबसूरत प्रेम प्रसंग कमबख्त इस नींद के कारण अधूरे रह गए हैं। डॉक्टर मुखर्जी से प्रेम करती थी मिस वुड और डॉक्टर मुखर्जी उसके प्रेम को तरजीह नहीं दिया करता था, तो इसी संदर्भ में वह संवाद है। यदि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को सोशल मीडिया पर शेयर करना न भूलें। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर लिखें, हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। Hindi Parakh को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक करें। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कमलेश्वर की कहानी दिल्ली में एक मौत। नमस्कार।